ठाकुर प्रकरण को लेकर लालू प्रसाद यादव और उनकी पार्टी rjd से खुली दुश्मनी मोल लेने वाले पूर्व सांसद बाहुबली नेता anand mohan को Nitish Kumar का न सिर्फ खुला समर्थन मिला, बल्कि अब anand mohan के घर पर Nitish Kumar जाएंगे। दरअसल आपको याद होगा, कुछ दिन पहले rjd के राज्यसभा सांसद manojjha ने ठाकुरों को लेकर एक कविता पढ़ी थी, जिसको लेकर anand mohan खुद और उनके बेटे जो rjd के विधायक हैं चेतन आनंद, उन्होंने खुले तौर पर मोर्चा खोल दिया था और उस कविता का कड़े शब्दों में विरोध किया। हालांकि anand mohan के परिवार के विरोध के बाद manojjha के साथ पूरी rjd, पूरी लालू परिवार खड़ी रही, जिसके बाद सियासी तौर पे कई सवाल खड़े हो गए और उसके तुरंत 24-28 घंटे के अंदर जो है anand mohan अपने परिवार के साथ bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar से मिलने के लिए उनके आवास पर पहुंचते हैं और कई सवाल, कई कयास भी लगाए जा रहे हैं। लेकिन इस बीच जो खबर आई है कि anand mohan के पैतृक गांव, पैतृक घर पे bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar जाएंगे। दरअसल मिली जानकारी के अनुसार Nitish Kumar 27 अक्टूबर को Saharsa के दौरे पर जा रहे हैं। anand mohan के गांव पंचगछिया में उनका कार्यक्रम है। Nitish Kumar वहां एक आम जनसभा को भी संबोधित करेंगे। उसके बाद bihar के मुख्यमंत्री का anand mohan के घर जाने का कार्यक्रम है। वे anand mohan के घर पर जाकर उनके बेटे, बहू, बेटी, दामाद को आशीर्वाद देंगे और anand mohan की मां से आशीर्वाद भी लेंगे। बता दें कि anand mohan उनके बेटे चेतन आनंद ने ठाकुर प्रकरण पर नीतीश, लालू और राजद से खुली दुश्मनी मोल ली थी। anand mohan ने राज्यसभा में ठाकुर वाली कविता पढ़ने वाले rjd के सांसद manojjha की जीभ उखाड़ लेने का ऐलान भी किया था। anand mohan के बेटे चेतन आनंद जो राजद के विधायक हैं, लेकिन वे भी अपनी पार्टी को खुली चुनौती दे रहे थे। वह भी तब जब लालू तेजस्वी खुलकर अपने सांसद manojjha का साथ दे रहे थे। अब सवाल ये उठ रहा है कि लालू नीतीश को चुनौती देने वाले anand mohan के पैतृक गांव जाकर Nitish Kumar आखिर क्या संदेश देना चाहते हैं। दरअसल जो राजनीतिक माहौल बना है, ऐसे में दावा किया जा रहा था, यह कहा जा रहा था कि anand mohan भाजपा के साथ जाएंगे, anand mohan jdu के साथ जाएंगे, लेकिन इन सब चीजों के बीच anand mohan और Nitish Kumar की मुलाकात होती है, घंटों मुलाकात होती है और उस मुलाकात में न सिर्फ anand mohan Nitish Kumar होते हैं, बल्कि anand mohan के पूरा परिवार उस मुलाकात में उस वक्त मौजूद होता है और मौजूदगी में कई बातों पर चर्चा होती है और मकसद साफ था 24 का लोकसभा चुनाव। ऐसे में anand mohan क्या करेंगे, कैसे करेंगे, किधर जाएंगे, ऐसे कई सवाल थे जो राजनीतिक तौर पे अब जो जानकारी सामने निकल के आ रही है, ऐसा कहा जा रहा है कि anand mohan Nitish Kumar की पार्टी ज्वाइन करेंगे अगले महीने संभवतः 18, 20, 21, 22 तक ज्वाइन करेंगे और न सिर्फ Anand Mohan करेंगे बल्कि Anand Mohan की पत्नी और Anand Mohan के छोटे बेटे। ऑलरेडी Anand Mohan की पत्नी लवली आनंद rjd के एक वरिष्ठ नेतृत्व के तौर पर उनकी पहचान है, लेकिन Anand Mohan हो या उनके छोटे बेटे हो, वो किसी दल से ताल्लुक उनका अभी नहीं है, तो कोई बड़ी बात नहीं। लेकिन Anand Mohan की पत्नी लवली आनंद rjd को छोड़कर jdu ज्वाइन करेंगी तो अपने आप में बड़ा सवाल है, क्योंकि Anand Mohan के बेटे चेतन आनंद फिलहाल वो rjd के विधायक हैं और ऐसे में जो राजनीतिक माहौल बना ठाकुर वाली कविता को लेकर, जिस प्रकार से लालू परिवार rjd के खिलाफ, मनोज झा के खिलाफ Anand Mohan के पूरा परिवार ने जिस प्रकार से मोर्चा खोला, राजनीतिक तौर पे भूचाल आ गया। और इन सब चीजों के बीच लालू, तेजस्वी और rjd को खुली चुनौती देने वाले Anand Mohan के परिवार के सदस्यों के साथ Nitish Kumar अब खड़े दिख रहे हैं। और न सिर्फ खड़े दिख रहे हैं बल्कि Saharsa उनके पैतृक गांव, पैतृक घर पर Nitish Kumar का कार्यक्रम भी तय हो गया है। वो 27 अक्टूबर को Anand Mohan के पैतृक गांव जाएंगे, घर पर जाकर Anand Mohan की मां से आशीर्वाद लेंगे, तो वही बेटे बहू Anand Mohan समेत तमाम परिवार के सदस्यों को आशीर्वाद भी Nitish Kumar देंगे। और कहा जा रहा है कि Anand Mohan के पिताजी के मूर्ति जो है वो अनावरण है और इसी कार्यक्रम में Nitish Kumar भी जाएंगे और वहां पे वो जनसभा को भी संबोधित करेंगे। बहरहाल राजनीतिक परिस्थिति क्या बन रही है वो आपको अपडेट करेंगे, लेकिन इन सब चीजों को लेकर Anand Mohan, Nitish Kumar, लालू परिवार, rjd को लेकर आपके मन में क्या ख्याल है, आप अपनी राय को कमेंट्स बॉक्स में रखिए। अगर आप मेरे चैनल को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।